आज हम लोग कॉलरिज के काव्य चिंतन का अध्ययन करेंगे। इसके पहले आप लोगों ने मेरा कॉलरिज के कल्पना सिद्धांत के ऊपर जो लेक्चर था उसको उसको आपने देखा होगा। कुछ छात्रों का यह प्रश्न था कि यदि कॉलरिज के काव्य चिंतन संबंधी प्रश्न आता है तो क्या कल्पना सिद्धांत को ही लिखना है। तो आपको बता दूं कि जो कॉलरिज का जो कल्पना सिद्धांत है वह केवल इनके काव्य चिंतन का केवल एक ही पहलू है। तो यदि कॉलरिज का कल्पना सिद्धांत परीक्षा में आता है तो आपको कॉलरिज के कल्पना सिद्धांत के विषय में प्राथमिक कल्पना, द्वितीय कल्पना और फैंसी के संबंध में लिखना है। लेकिन यदि कॉलरिज के काव्य चिंतन के बारे में यदि कोई प्रश्न आता है परीक्षा में तो आपको उनका जो दृष्टिकोण है, उनके जो विचार है काव्य के प्रति, उन सारे पहलुओं को समेटना होगा। तो इसीलिए मैं आज का लेक्चर लेकर आया हूँ कॉलरिज का काव्य चिंतन, और इसको हम इन बिंदुओं के आधार पर अध्ययन अध्ययन करेंगे। लेकिन इसके पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इसके बाद मेरे दो एपिसोड्स आएंगे। एक होगा असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के लिए साक्षात्कार की तैयारी कैसे करें, मतलब जो छात्र असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी पद के लिए साक्षात्कार की तैयारी करना चाहते हैं तो मेरा वह वीडियो जरूर देखें। इसके बाद मेरा अगला लेक्चर होगा वह होगा विलियम वर्ड्सवर्थ के ऊपर। तो मैं विलियम वर्ड्सवर्थ और असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के लिए साक्षात्कार की तैयारी कैसे करें, दो एपिसोड लेकर आऊँगा, तो आप मेरे साथ अंत तक बने रहें। तो कॉलरिज का काव्य चिंतन, इसको हम इन बिंदुओं के आधार पर हम इनका अध्ययन करेंगे। पहला प्रस्तावना। तो अगर कॉलरिज का काव्य चिंतन यदि यह प्रश्न परीक्षा में आता है तो आपको इन सारे बिंदुओं को लिखना पड़ेगा। पहले प्रस्तावना, फिर कॉलरिज और स्वच्छंदतावाद जिसे अंग्रेजी में रोमांटिसिज्म कहते हैं, फिर कॉलरिज की कल्पना संबंधी अवधारणा और आयाम, फैंसी स्वरूप एवं आयाम, काव्य भाषा की संकल्पना, कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ का काव्य भाषा संबंधी चिंतन, तुलनात्मक विवेचन, कवि काव्य और कविता विषयक चिंतन, कॉलरिज और छायावादी कवियों का काव्य चिंतन और उपसंहार। वास्तव में काव्य चिंतन के अंतर्गत हम कवि के व्यक्तित्व, काव्य की रचना प्रक्रिया, काव्य की भाषा, उसके विभिन्न अवयव या घटक, रस, छंद, अलंकार, इन सारी बातों का हम इनका विवेचन करते हैं। तो आइए हम इसका अध्ययन करते हैं। नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही मेरे लेक्चर्स थोड़ा लंबे होते हैं, इसलिए धैर्य के साथ अंत तक बने रहें। यदि आप हिंदी साहित्य को लेकर कुछ बड़ा हासिल करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से मेरा आज का यह एपिसोड आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। और बहुत सारी प्रति जो प्रतियोगिता परीक्षाएं हैं उसमें जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको भी मैंने इसमें शामिल करने का प्रयास किया है। तो अंत तक मेरे साथ बने रहें। चलिए शुरू करते हैं।
जहां पर व्याख्या की जरूरत होगी वहां पर मैं व्याख्या करूंगा, अन्यथा मैं पढ़ते हुए चला जाऊंगा। प्रस्तावना। शाब्दिक अर्थ में काव्य चिंतन का संबंध कविता के विषय में चिंतन से है। मैं कविता के विषय में विचार करने को बोलते हैं काव्य चिंतन। कविता क्या है? तो काव्य चिंतन के अंतर्गत किन किन बातों का विचार करते हैं, विवेचन करते हैं। कविता क्या है, रस, छंद, अलंकार तथा काव्य भाषा का कविता की सृजन प्रक्रिया में क्या योगदान है। मतलब किसी काव्य या कविता के विभिन्न घटक होते हैं, रस, छंद, अलंकार और काव्य भाषा। तो इनकी कविता की सृजन प्रक्रिया में इनकी क्या भूमिका होती है। काव्य चिंतन के केंद्र में ऐसे ही बिंदु रहते हैं। एक दृष्टि से काव्य चिंतन वस्तुतः कविता संबंधी सैद्धांतिक समीक्षा है। मतलब काव्य चिंतन का तात्पर्य है कविता के संबंध में जो सिद्धांत हैं उनकी समीक्षा करना, उनकी आलोचना करना, उन पर विचार करना। पश्चिम में काव्य चिंतन की एक समृद्ध परंपरा रही है। कॉलरीज ऐसी समृद्ध काव्य चिंतन की परंपरा में सार्थक हस्तक्षेप करने वाले चिंतक के रूप में विख्यात है। पश्चिम मतलब वेस्टर्न कंट्रीज जो है वहां पर यह पहले से परंपरा चली आ रही है कि काव्य काव्य चिंतन की जो परंपरा है वह पहले से वहां चली आ रही है। और इनके बीच जो एक नाम है Samuel Taylor Coleridge, Samuel Taylor Coleridge, ये बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति हैं काव्य चिंतन के क्षेत्र के, बहुत ही महान व्यक्ति हैं। कॉलरीज का पूरा नाम सैमुअल टेलर कॉलरिज है। इनका जन्म इक्कीस अक्टूबर सत्रह सौ बहत्तर को इंग्लैंड के सेंट मेरी नामक स्थल पर हुआ था। वहां पर एक लेख कवियों करके एक ग्रुप बना हुआ था, जैसे हमारे यहाँ छायावादी कवि है समूह है, वैसे ही वहां पर लेख कवियों का एक समूह था। तो कॉलरीज अंग्रेजी के लेख कवियों, लेख पोएट्स में से एक थे। उनकी कविताओं में the Rime of the Ancient Mariner Mariner तथा कुबला खान अत्यंत प्रसिद्ध हैं। वे केवल एक आलोचक नहीं है बल्कि एक कवि के रूप में भी अत्यंत प्रसिद्ध है। उनकी दो प्रसिद्ध कविताएं हैं, the Rime of the Ancient Mariner तथा कुबला खान। आलोचनात्मक कृतियों में जो प्रमुख है उनकी Biographia Literaria, Church and State तथा Confessions of an Inquiring Spirit, इसका उल्लेख किया जा सकता है। यह उनकी प्रमुख आलोचनात्मक कृतियां हैं जिसमें उन्होंने विभिन्न बातों पर काव्य के संबंध में विचार किया है। कॉलरीज का एक अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य लिरिकल बैलेड्स सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी का संपादन है, जिसे उन्होंने विलियम वर्ड्सवर्थ के साथ मिलकर किया था। उनके एक परम मित्र थे विलियम वर्ड्सवर्थ, दोनों ही स्वच्छंदतावाद या रोमांटिसिज्म के अत्यंत महान कवि हैं जो इनके मित्र भी थे। इनके साथ मिलकर इन्होंने लिरिकल बैलेड्स का संपादन किया। आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में। कॉलरीज के रचनाकार व्यक्तित्व के तीन पक्ष हैं। पहला आलोचक रूप, दूसरा कवि रूप तथा तीसरा उनके व्यक्तित्व का तीसरा और अत्यंत महत्वपूर्ण पक्ष है अंग्रेजी स्वच्छंदतावाद मतलब रोमांटिसिज्म के दर्शन को स्पष्ट करना एवं अपने समकालीन रचनाकारों के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में कार्य करना। मतलब अंग्रेजी साहित्य को उनके तीन महत्वपूर्ण जो योगदान उन्होंने दिया है वह है पहला आलोचक के रूप में, दूसरा कवि के रूप में और तीसरा स्वच्छंदतावाद अथवा रोमांटिसिज्म को स्थापित करने में उनकी अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। न केवल उन्होंने स्वच्छंदतावाद अर्थात रोमांटिसिज्म के फिलॉसफी या स्वच्छंदतावाद के दर्शन को स्पष्ट किया, बल्कि अपने समकालीन अन्य कवियों के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में भी कार्य किया। तो यह उनकी अत्यंत अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान है। बायोग्राफिया लिटेरिया, जिसका प्रकाशन हुआ था अठारह सौ सत्रह ईस्वी में, वस्तुतः एक ऐसी महत्वपूर्ण कृति है जिसमें जीवनी, आलोचना और दर्शन का मेल देखा जा सकता है। मतलब बायोग्राफिया लिटेरिया में उनकी जीवनी है और आलोचनात्मक उनका जो विचार है वह है और दर्शन है, उनकी फिलॉसफी है। बायोग्राफिया लिटेरिया एक ऐसे आलोचक की कृति है जो बहुज्ञ तो है किंतु जिसमें दुरूहता भी कम नहीं है। बहुत ज्यादा पढ़े लिखे थे, बहुज्ञ मतलब बहुत सारे विषयों की जानकारी जिसको होती है, बहुत सारी किताबों को जिन्होंने पढ़ा होता है और विभिन्न विषयों की जिनको जानकारी होती है उन्हें कहते हैं बहुज्ञ, जो बहुत सारी बातें जानते हैं। तो बहुत सारी बातें वो जानते थे, जानते तो थे, लेकिन उनके विचारों में कठिनता है, दुरूहता है। लोग बहुत आसानी से, क्योंकि वे बहुत विद्वान थे, बहुत विद्वान थे तो उनकी बातों को समझना इतना आसान नहीं है। दुरूहता है मतलब कठिनता है। कॉलरिज के आलोचनात्मक चिंतन के जितने भी पक्ष हैं, यथा कल्पना, फैंसी, काव्य भाषा और कवि, काव्य और कविता, सभी उनकी इस आलोचनात्मक कृति में समग्रता के साथ व्याख्यायित हुए हैं। तो यही काव्य चिंतन है जिसका हम आज अध्ययन कर रहे हैं। तो इस बायोग्राफिया लिटेरिया में इन्होंने कल्पना के बारे में, फैंसी के बारे में, काव्य भाषा और कवि के बारे में, काव्य और कविता, इन सब के बारे में इसका उन्होंने यहाँ पर उल्लेख किया है। कवि के रूप में भी कॉलरिज का महत्व कम नहीं है। लिरिकल बैलेड्स का एक तिहाई भाग उनकी कविता द्वारा पूरा होता है। कॉलरिज वस्तुतः लंबी कविताओं के कवि हैं। जो लिरिकल बैलेड था उसे विलियम वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज ने मिलकर लिखा था। दोनों ने दोस्त थे, दोनों ने मिलकर लिखा था और इसका एक तिहाई भाग इनकी लंबी कविताओं का है। इनकी कविताएं बहुत लंबी होती हैं। कॉलरिज ने अपने समय के अनेक रचनाकारों और आलोचकों को न केवल गहराई से प्रभावित किया, वरन स्वच्छंदतावादी काव्य आंदोलन को अग्रगामी बनाने में भी सार्थक भूमिका निभाई। कॉलरिज ने अपने समय के अपने समकालीन अन्य कवियों को प्रभावित किया कि वे आएं और स्वच्छंदतावाद से जुड़ें और स्वच्छंदतावाद को स्थापित करने में, उसके प्रवक्ता के रूप में, उस काव्य आंदोलन को स्थापित करने में उन्होंने नेता और अग्रणी की भूमिका निभाई। इनके साथ विलियम वर्ड्सवर्थ भी थे, दोनों ने मिलकर यह भूमिका निभाई स्वच्छंदतावाद अथवा रोमांटिसिज्म को स्थापित करने में, शुरुआत करने में।
कॉलरिज और स्वच्छंदतावाद में क्या संबंध है, आइए देखते हैं। रोमांटिसिज्म, रोमांटिक युग या स्वच्छंदतावाद का समय अंग्रेजी साहित्य में प्रायः सत्रह सौ पचासी ईस्वी, कुछ विद्वानों के अनुसार सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी से माना जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी सत्रह सौ पचासी ईस्वी में। कुछ विद्वान कहते हैं कि रोमांटिसिज्म सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में शुरू हुआ। कविता के क्षेत्र में यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण काव्य आंदोलन था जिसने बृहत्तर पाठक समाज, बृहत्तर पाठक समाज मतलब बहुत बड़े पाठक समाज और तत्कालीन लेखकों को लेखकों को गहराई से प्रभावित किया। तो रोमांटिसिज्म ने न केवल अपने समय के लेखकों और कवियों को प्रभावित किया बल्कि बहुत बड़े पाठक समाज को भी उन्होंने प्रभावित किया। जैसा कि हमारे हिंदी साहित्य का छायावाद है और जिसके चार प्रमुख कवि हैं, प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी वर्मा। उन्होंने न केवल अपने समकालीन कवियों को प्रभावित किया बल्कि पाठकों को भी प्रभावित किया। वैसा ये स्वच्छंदतावाद है। भारतीय साहित्य का जो छायावाद है उस उसमें स्वच्छंदतावाद का यह प्रभाव देखा जा सकता है। तो इसमें जो महान कवि हुए हैं स्वच्छंदतावाद के वे हैं विलियम वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज। इनके साथ साथ इस युग के अन्य कवियों में William Blake, Lord Byron, P B Shelley तथा जॉन कीट्स इस युग के महत्वपूर्ण कवि। तो अन्य स्वच्छंदतावादी कवि हैं Keats, Shelley, Byron, Byron, Keats, Shelley इत्यादि। स्वच्छंदतावादी कविता का स्वरूप, उसके दर्शन तथा उसकी सैद्धांतिकी सैद्धांतिकी को स्पष्ट करने में वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज द्वारा संपादित लिरिकल बैलेड्स की महत्वपूर्ण भूमिका है। मतलब जब कोई भी आंदोलन आता है तो उसको लोगों को समझाना पड़ता है, अन्य समकालीन लेखकों और कवियों को और पाठकों को समझाना पड़ता है कि इस काव्य आंदोलन का दर्शन क्या है, इसकी फिलासफी क्या है, इसका स्वरूप क्या है और इसका जो टेक्निकल और मेथड क्या है, सिद्धांत क्या है। तो इसमें वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज का जो लिरिकल बैलेड्स है उसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया। अंग्रेजी स्वच्छंदतावादी काव्य आंदोलन का वैशिष्ट्य इस तथ्य में निहित है कि इस काव्य आंदोलन ने सहज और सरल दैनंदिन जीवन तथा प्रकृति को सर्वाधिक महत्व दिया। स्वच्छंदतावाद की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? सहज और सरल और हमारे दिन प्रतिदिन के कार्यों को अपनी कविता में स्थान देना और प्रकृति को स्थान देना। अंग्रेजी स्वच्छंदतावादी काव्य आंदोलन की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता यह भी है कि उसने किसी भी प्रकार के अनुशासन और परिपाटी, प्रथा, ढंग, शैली का पूर्ण रूप से अस्वीकार कर दिया। स्वच्छंद मतलब होता है स्वतंत्र, जो बंधनों में नहीं बनता। इसीलिए स्वच्छंदतावादी जो कवि हैं तो इस इन, इनका सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या था? काव्य या कविता को किसी भी प्रथा, परंपरा या परिपाटी में न बांधें। मतलब पहले जो कवि जिस परंपरा का पालन कर रहे थे, काव्य एक परिपाटी, एक परंपरा, एक प्रथा में बंधी हुई थी, एक अनुशासन में बंधी हुई थी, उससे इन्होंने कविता को मुक्त करने का प्रयास किया, क्योंकि स्वच्छंदता का मतलब ही स्वतंत्र होता है।
स्वच्छंदतावादी काव्य आंदोलन के सिद्धांतकारों का मानना है कि कविता का जन्म ही सहजता में होता है। अत्यधिक अनुशासन या बंधन से काव्य की संवेदना क्षरित हो जाती है, मतलब छीड़ियां कम हो जाती है। मतलब जैसे एक छोटा बच्चा होता है, मासूमियत के साथ खेल रहा है, स्वतंत्रता के साथ, आजादी के साथ। जब उसको आप नियम कानून के बंधनों में बांधोगे, ये मत करो, वो मत करो, ऐसा मत करो, तो जो छोटा बच्चा क्या हो जाता है, कुंठित हो जाता है, है ना, उसकी आजादी चली जाती है, उसकी मासूमियत चली जाती है। तो ऐसा ही ये कविता है। कविता को आप बहुत ज्यादा नियम कानून के बंधनों में बांध देंगे तो उससे क्या होता है, जो कविता की जो संवेदना है, जो फीलिंग्स और इमोशंस हैं कविता में, वो कम हो जाते हैं। मतलब कविता तो बिल्कुल नदी की धारा की तरह बहती चली जानी चाहिए, सहज और सरल वेगमय रूप में। यहाँ विलियम वर्ड्सवर्थ द्वारा दी गई कविता की परिभाषा को ध्यान में रखा जा सकता है। एक बात हमेशा ध्यान में रखें कि जब भी मैं कभी कभी आपको परिभाषा बताना भूल जाता हूँ, जब भी परीक्षा में आप उत्तर लिखते हैं, चाहे आप बिंब हो, चाहे प्रतीक हो, चाहे फैंटेसी हो या मिथक हो, उसमें जो अन्य विद्वानों के जो विचार हैं, जो परिभाषा है, उसका उल्लेख जरूर करें और परिभाषा को जरूर लिखें, तभी आपको अच्छे अंक मिलेंगे। और परीक्षा में भी पूछा जाता है कि यह परिभाषा किसकी है, तो वह भी आपके लिए जरूरी है। तो यहाँ विलियम वर्ड्सवर्थ द्वारा दी गई कविता की परिभाषा को ध्यान में रखा जा सकता है। वर्ड्सवर्थ के अनुसार कविता सशक्त भावनाओं का स्वैच्छिक प्रवाह है। Poetry is the spontaneous spontaneous overflow of powerful feelings. तो यह परिभाषा बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षाओं में पूछी जाती है। कविता क्या होती है? हमारे मन में जो प्रबल भावना होती है वह क्या होती है, एकदम स्वैच्छिक प्रवाह है, बिल्कुल नदी की तरह बहती चली जाती है। मतलब कवि जब कोई कविता लिखता है तो वह कोई योजनाबद्ध ढंग से प्लान बनाकर नहीं लिखता, अचानक से उसके मन में कोई पावरफुल फीलिंग्स आते हैं, इमोशंस आते हैं, और वह नदी की धारा की तरह उसकी लेखनी चलने लगती है, वह लिखता चला जाता है। तो यह है स्वैच्छिक प्रवाह है, मतलब उसके लिए कोई इसको एफर्ट करने की जरूरत नहीं होती, कोई प्रयास करने की जरूरत नहीं होती। उसके मन में बहुत ही पावरफुल फीलिंग आता है, सशक्त भावनाएं आती है और उसको बहुत ही स्मूथली लिखता चला जाता है। तो यह कविता बहुत इंपॉर्टेंट है, यह जो परिभाषा है। स्वच्छंदतावादी आंदोलन की एक दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसने प्रकृति को सर्वाधिक महत्व दिया है। जैसे हमारे हिंदी में सुमित्रा नंदन पंत को प्रकृति का चितेरा कवि कहा जाता है, वैसे ही वेस्टर्न कंट्री में विलियम वर्ड्सवर्थ को नेचर पोएट कहा जाता है। तो इसने प्रकृति को सर्वाधिक महत्व दिया है और इसीलिए इस युग के कवियों ने क्या नारा दिया है, प्रकृति की ओर लौटो। स्वच्छंदतावाद के उदय में फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी, जिसका आदर्श वाक्य अथवा नारा था समानता मतलब इक्वलिटी, स्वतंत्रता मतलब लिबर्टी और बंधुत्व मतलब फ्रेटर्निटी था, इसने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की।
जो स्वच्छंदतावाद का उदय क्यों हुआ? स्वच्छंदतावाद के उदय की पृष्ठभूमि में एक राजनीतिक कारण था, वह था फ्रांस की राज्य क्रांति जो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। और उसका नारा क्या था? स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा, मतलब इक्वलिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी। और इसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसी के कारण स्वच्छंदतावाद का जन्म हुआ था। इससे न केवल वर्ड्सवर्थ बल्कि रोमांटिक युग के अन्य कवियों ने भी ने भी प्रेरणा ग्रहण की। लेक पोएट्स की एक त्रयी ही बन गई जिसमें विलियम वर्ड्सवर्थ, सादे और कॉलरीज थे। तो तीन रोमांटिक कवि हुए उसमें, वर्ड्सवर्थ, सादे और कॉलरीज। तो इनकी त्रयी बन गई, तीन कवियों का एक समूह बन गया। जैसे हिंदी साहित्य में छायावाद में चार कवियों का समूह है, प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी वर्मा। वैसे यहाँ पर तीन कवियों का एक समूह बन गया, वर्ड्सवर्थ, सौदे और कॉलरीज। रोमांटिक युग के कवियों ने प्रकृति के छोटे से छोटे उपादान, उपादान मतलब साधन या सामग्री, प्रकृति में जो चीजें हमको दिखाई देती हैं उनको हम बोलते हैं प्रकृति के उपादान, से लेकर बड़ी बड़ी वस्तु को अपने काव्य का विषय बनाया। न केवल ये प्रकृति की छोटी छोटी चीजों को बल्कि बड़ी बड़ी वस्तुओं को भी अपने काव्य का विषय बनाया। नदी, झील, झरने, पुष्प, हवा आदि को इन कवियों ने अपनी कविताओं का वर्ण विषय बनाया, इनके ऊपर कविताएं लिखी। ग्राम्य जीवन की अनेक छवियां रोमांटिक युग के कवियों के यहाँ देखी जा सकती है। इन कवियों ने अत्यंत सरल भाषा में प्रकृति और जनजीवन को उजागर किया है। मतलब इन्होंने ग्राम्य जीवन को भी अपनी कविताओं में स्थापित कविताओं में स्थान दिया और ग्राम्य जीवन की जो सुंदरता होती है, है ना, वहाँ के लोगों में जो मासूमियत होती है उसको भी अपनी कविताओं में स्थान दिया, है ना। जैसे हिंदी में बोला जाता है भारत माता ग्रामवासिनी, इसी प्रकार इन्होंने अपनी कविताओं में स्थान दिया है। धूल भरा मैला सा आंचल, ये सब आपने पढ़ा होगा। भारत माता ग्रामवासिनी, धूल भरा मैला सा आंचल। कॉलरिज की कविता की अत्यंत प्रसिद्ध परिभाषा ध्यान देने योग्य है। अब इसको भी आपको परीक्षा में लिखना है। जैसे आपने वर्ड्सवर्थ का मैं बताया था आपको पर, ये सारी चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आपको इनको अपनी परीक्षा में लिखना ही है, तो ये ध्यान रखें आप। जो मैं बताते जा रहा हूं आप उसको जरूर ध्यान में रखें, तब आपको बहुत ही अच्छे अंक मिलेंगे। और आपको अवधारणाओं को मैं स्पष्ट करने का प्रयास करता हूं ताकि भारत का कोई भी परीक्षा हो उसमें आप सफल हो, चाहे आप संघ लोक सेवा की परीक्षा दे रहे हो, चाहे फिर आप अपने राज्य पी सी एस या पी एस सी की परीक्षा दे रहे हो, असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हो, नेट और सेट की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप विश्वविद्यालय की परीक्षाओं में शामिल हो रहे हो। यदि आपकी अवधारणा स्पष्ट है आपको अच्छे अंक मिलेंगे और हिंदी साहित्य को लेकर बहुत ही ऊंचाई तक पहुंचेंगे। बस मेरा ये छोटा सा विनम्र प्रयास है और आप मेरे साथ हमेशा बने रहें। चलिए।
तो कॉलरिज क्या कहते हैं? कॉलरिज का कहना है, कॉलरिज की कविता की अत्यंत प्रसिद्ध परिभाषा ध्यान देने योग्य है। ऊपर आपने वर्ड्सवर्थ की परिभाषा देखा, अब आप देखते हैं कॉलरिज क्या कहते हैं। कविता सर्वोत्तम शब्दों का सर्वोत्तम क्रम है। Poetry is the best words in their best orders. कविता लिखने के लिए बहुत ही अच्छे शब्दों को हमको चयन करना है उनका, और उनको बहुत ही अच्छे ऑर्डर में जमाना है। मतलब ऐसा नहीं कि आप खाली बहुत सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे शब्दों को आपने ले लिया और आप ढंग से जमा नहीं पाए उसको ना। जैसे मार्केट से आप बहुत सारी सब्जी खरीद कर लाए लेकिन आप सब्जी को ढंग से बना नहीं पाए, तो वैसे ही है। मतलब आपको न केवल सर्वोत्तम शब्दों का चयन करना है बल्कि उनको सर्वोत्तम ऑर्डर में जमाना है, क्रम में जमाना है, तभी वह हमको बेहतरीन इफेक्ट दे पाएगा। तो यह है, इसको याद कर लीजिए। Poetry is the best words in their best orders, और हिंदी अंग्रेजी दोनों में लिखेंगे तभी आपको बहुत ही बढ़िया अंक मिलेंगे। अब आप हिंदी साहित्य के छात्र हैं तो आपका अंग्रेजी में भी थोड़ा बहुत कमांड होना चाहिए, है ना, क्योंकि ये आप पढ़ रहे हैं पाश्चात्य काव्य सिद्धांत जिसका जन्म वेस्टर्न कंट्रीज में हुआ है और इसको हिंदी साहित्य में हम अनुवाद के माध्यम से पढ़ रहे हैं। तो ये जो फिलासफी है जो पढ़ रहे हैं आप, चिंतन जो पढ़ रहे हैं, वास्तव में ये अंग्रेजी में है, और ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वह हिंदी अनुवाद है उसका, जो हिंदी अनुवाद के माध्यम से हिंदी साहित्य में आया है और हिंदी अनुवाद के माध्यम से इसको हमने छायावाद के रूप में ग्रहण किया है। आत्माभिव्यक्तियां मतलब स्वयं की अभिव्यक्ति, निजी अनुभूतियों की अभिव्यक्ति, वैयक्तिकता मतलब अपने निजी निजी जीवन के बारे में कविता या, या लेख लिखना स्वच्छंदतावाद की अन्य महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है। इस युग के कवियों ने अपने वैयक्तिक जीवन प्रसंगों को बहुधा अपने काव्य का विषय बनाया है। तो इस युग के कवियों ने अपने निजी जीवन की अनुभूतियों को अपने काव्य में स्थान दिया है। यही कारण है कि शिल्प के स्तर पर इन कवियों ने अधिकतर गीतात्मक शैली अपनाई है। गीतात्मक शैली मतलब जिसको गीतों के रूप में गाया जा सकता है, इसको बोलते हैं गीतात्मक शैली, जिसको हम गीत के रूप में गा सकते हैं, गाना के रूप में गा सकते हैं। एक दृष्टि से अगर कहा जाए तो कह सकते हैं कि स्वच्छंदतावाद गीतों की वापसी का युग है। जैसे महादेवी वर्मा की जो कविताएं हैं वो गीतों की वापसी है। मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में आहत विश्व बसा। तो ऐसे पढ़ने से कविता एक लय हमको उसका आभास होता है। सुमित्रानंदन पंत का भी आप पढ़ सकते हैं, है ना। भारत माता ग्राम वासिनी धूल भरा मैला सा आंचल, इस टाइप का मतलब एक कविता एक लय होता है। तो यह गीतों की वापसी का युग है। संवेदना के धरातल पर संवेदना के धरातल पर स्वच्छंदतावादी कविता किसी भी मनुष्य के दुख, दर्द और पीड़ा से अपना संबंध बनाती है। कहने का आशय यह है कि स्वच्छंदतावादी कविता का आत्म मतलब आत्मा या मन से संबंधित अन्य की पीड़ा से जुड़ जाता है। मतलब जो आम जनजीवन, जो आम लोगों की जो पीड़ा है, है ना, उनके दुख और दर्द को स्वच्छंदतावादी कवियों ने अपने काव्य में स्थान दिया। मतलब स्वच्छंदतावादी कवि की जो पीड़ा है वह आम जनता की पीड़ा से जुड़ जाता है, उसका साधारणीकरण हो जाता है। स्वच्छंदतावादी कवियों और आलोचकों में सैमुअल टेलर कॉलरिज का अपना अलग महत्व है। कॉलरिज बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी थे, मतलब वे आलोचक थे, लेखक थे, कवि थे, और बहुत सारे उनके मतलब बहुज्ञ थे, बहुत सारी बातों की जानकारी थी, उनका ज्ञान था विषयों का। जहां एक तरफ उन्होंने लिरिकल बैलेड्स का सह संपादन किया, वहीं दूसरी ओर बायोग्राफिया लिटरेरिया आलोचनात्मक कृति भी उन्होंने लिखी। लिरिकल बैलेड्स के वो को एडिटर थे, सह संपादक थे। उन्होंने वर्ड्सवर्थ के साथ मिलकर लिरिकल बैलेड्स का संपादन किया और एक तिहाई कविताएं भी लिखी और बायोग्राफिया लिटरेरिया उनकी आलोचनात्मक कृति है। अब कॉलरिज की कल्पना संबंधी अवधारणा और आयाम, इसके ऊपर मैंने एक बहुत ही विस्तार से एक वीडियो बनाया हुआ है, कॉलरिज का कल्पना सिद्धांत, उसे जाकर जरूर देखें। प्लेलिस्ट में मैंने उसका डिस्क्रिप्शन दे दिया है, लेकिन यहाँ पर हम इसका संक्षेप में अध्ययन करेंगे। तो कल्पना बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व है काव्य का। पश्चिमी साहित्य शास्त्र में कल्पना संबंधी चिंतन प्लेटो और अरस्तु के समय से ही होता रहा है। अरस्तु ने अपने अनुकरण सिद्धांत में कल्पना की भूमिका से इनकार नहीं किया है। अरस्तु ने भी महत्व दिया है कल्पना को। फिर भी सच्चे अर्थों में कॉलरिज पहले ऐसे आलोचक हैं जिन्होंने कविता की रचना प्रक्रिया में कल्पना की महती भूमिका, मतलब महान भूमिका, महत्वपूर्ण भूमिका को अपनी आलोचना के माध्यम से रेखांकित किया है। कॉलरिज ऐसे पहले विद्वान थे या ऐसे पहले आलोचक थे जिन्होंने कल्पना को अपनी आलोचना में अथवा काव्य की रचना प्रक्रिया में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान दिया है। कॉलरिज ने कल्पना के दो भेद किए हैं, प्राथमिक कल्पना और आनुषंगिक कल्पना अथवा द्वितीयक कल्पना। कॉलरिज से पहले कल्पना के संबंध में ऐसा विवेचन किसी अन्य आलोचक के यहाँ नहीं मिलता। साथ ही आप यह भी ध्यान दें, जो फैंसी होता है वह भी कल्पना का ही एक रूप होता है। तो अप्रत्यक्ष रूप से प्राथमिक कल्पना, द्वितीयक कल्पना और फैंसी, ये तीनों कल्पना के ही तीन प्रकार होते हैं। इसको आप ध्यान में रखिए। तो कॉलरिज ने कल्पना के दो भेद किए हैं, प्राथमिक कल्पना मतलब प्राइमरी इमेजिनेशन और आनुषंगिक कल्पना अथवा द्वितीयक कल्पना। तो पहले किसी आलोचक ने ऐसा नहीं किया था। अब प्राथमिक कल्पना क्या है देखते हैं। कॉलरिज के अनुसार दृश्यमान, दिखाई देने वाला, मतलब जो हमको दिखता है उसको हम कहते हैं दृश्यमान। जगत की अनेक वस्तुएं, पदार्थ, प्राणी एवं स्थान को ग्रहण करने वाली शक्ति ही प्राथमिक कल्पना है। तो यह है प्राथमिक कल्पना, शक्ति ही प्राथमिक कल्पना है। कॉलरिज द्वारा प्रयुक्त इस प्राथमिक कल्पना के महत्व को इस दृष्टि से समझा जा सकता है कि इस प्रकृति और संसार की अनेक वस्तुओं और पदार्थों को हम देखते हैं, किंतु प्राथमिक कल्पना ही वह कारण है जिससे चीजें सुसंगत, व्यवस्थित और आवयविक रूप से हमारे मस्तिष्क में जगह बना पाती हैं। आवयविक मतलब ऑर्गेनाइज है ना, ऑर्गेनिक रूप में। हम अपने दैनंदिन जीवन में अनेक चीजों का साक्षात्कार करते रहते हैं। फूल, पेड़, पहाड़, नदी, झरने, मोटर गाड़ी, इमारतें और इन सभी चीजों की छवि, एक छवि हमारे मस्तिष्क में बनते बनती रहती है। ये सारी चीजें एक निश्चित स्वरूप में हमारे मस्तिष्क में अपनी जगह बनाती जाती हैं, आपस में गड्ढमड्ढ नहीं होती, उलझती नहीं है।
तो कॉलरिज के अनुसार प्राथमिक कल्पना क्या है? प्राथमिक कल्पना वह शक्ति है जिसके माध्यम से हम जो हमारे जो दृश्यमान जगत है, जिस संसार में हम रहते हैं, उसके विभिन्न वस्तुओं की पहचान कर पाते हैं, आइडेंटिफाई कर पाते हैं। जैसे यह बस है तो बस है, यह कार है तो यह कार है, यह पेड़ है तो यह पेड़ है, यह नदी है, यह तालाब। तो जो छोटे बच्चे भी जानते हैं, चार पांच साल का होने के बाद इन सब चीजों को आइडेंटिफाई कर पाते हैं। तो प्राथमिक कल्पना वह शक्ति है जिसके माध्यम से हम अपनी दुनिया की विभिन्न चीजों को अलग अलग ढंग से पहचान पाते हैं और ये आपस में गड्ढमड नहीं होती, मतलब हम कंफ्यूज नहीं होते, हमें भ्रांति या भ्रम पैदा नहीं होता कि ये कार है कि ये बस है। हमको पता है ये कार है तो कार है, या बस है तो बस है। तो प्राथमिक कल्पना होती है वह हर व्यक्ति में पाई जाती है। प्राथमिक कल्पना वह शक्ति है जिसके माध्यम से हम दृश्यमान जगत की विभिन्न चीजों को आइडेंटिफाई कर पाते हैं, अलग अलग तरीके से पहचान पाते हैं। प्राथमिक कल्पना या प्राइमरी इमेजिनेशन हर साधारण व्यक्ति में पाई जाती है, हर व्यक्ति में पाई जाती है, जनसाधारण में पाई जाती है। वस्तुतः मानव मस्तिष्क की वह शक्ति जिसके कारण हम चीजों को उनके नैसर्गिक, नैसर्गिक मतलब प्राकृतिक या स्वाभाविक रूप में देख पाते हैं, वही कॉलरिज के अनुसार प्राथमिक कल्पना है। यह प्राथमिक कल्पना ही हमें चीजों को एक क्रम या व्यवस्था में हमारे मनोमस्तिष्क पर अंकित करती जाती है। मतलब हम बाहर में जिन चीजों को देखते हैं तो हमारे दिमाग में एक इमेज बनता है, एक छवि बनती है, है ना। वो हमारे मस्तिष्क में जब जो छवि बनती है तो हमको पता चलता है कि भाई ये चीज है, ये यह मोबाइल है, यह लैपटॉप है, है ना, यह टीवी है। तो इन सब चीजों को हम अलग अलग आइडेंटिफाई कर पाते हैं। तो मानव मस्तिष्क की वह शक्ति जिसके कारण हम चीजों को उनके स्वाभाविक रूप में पहचान पाते हैं, यह होती है प्राथमिक कल्पना, जो हर व्यक्ति में पाई जाती है, है ना। जो पागल है नहीं है, मंद बुद्धि नहीं है, उनको छोड़कर सभी लोगों में यह पाई जाती है। द्वितीय के आनुषंगिक कल्पना क्या है? यह कोई खास एक विशेष चीज है, यह अलग शक्ति है। द्वितीयक या आनुषंगिक कल्पना, सेकेंडरी इमेजिनेशन। आनुषंगिक कल्पना मनुष्य के मस्तिष्क की वह क्षमता है जिसके कारण वह विभिन्न वस्तुओं, प्राणियों और स्थानों को अपनी इच्छा के अनुसार निर्मित करता है। दूसरे शब्दों में अगर कहें तो कह सकते हैं कि द्वितीयक या आनुषंगिक कल्पना सायास, प्रयास और अंतःशक्ति है जो वस्तुओं को अलग प्रकार से देखती है। मतलब आनुषंगिक कल्पना क्या है? आनुषंगिक कल्पना के कारण हम चीजों को जिस रूप में हमको दिखाई देती हैं उससे ही बेहतर, उससे भी बेहतर रूप में हम अपनी तर्क, बुद्धि और दिमाग और कल्पना लगाकर उसका हम उससे बेहतर बना सकते हैं या फिर बेकार कर सकते हैं। तो इसमें दोनों क्षमता है। मतलब आनुषंगिक कल्पना के माध्यम से हम उसमें कुछ और फ्लेवर जोड़ सकते हैं। जैसे एक व्यक्ति ने, साधारण व्यक्ति ने गुलाब देखा, बोला कि यह गुलाब है, गुलाब देखकर चला गया कि भाई यह गुलाब है, तो वह हो गई प्राथमिक कल्पना। लेकिन यदि कवि उसको देखता है तो कवि उस गुलाब को अलग ढंग से देखेगा, यह गुलाब कितना खूबसूरत है, बगीचे में कितना खूबसूरती के साथ खिला हुआ है, उसमें ओस की बूंदें पड़ी हुई है, कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है, उस पर सूरज की किरणें पड़ रही है जो उसकी खूबसूरती को और बढ़ा रही है।
तो मतलब वह इसमें प्रयास कर रहा है, उसमें कुछ और चीजों को ऐड कर रहा है, जोड़ रहा है। तो यह हो गया आनुषंगिक कल्पना। इसलिए जो आनुषंगिक कल्पना होती है वह कलाकार में होती है, कवि कवि में होती है, दार्शनिक में होती है, राजनीतिज्ञ में होती है। मतलब यह एक विशेष प्रकार की शक्ति है जो चीजों को उसके साधारण रूप में नहीं बल्कि उसमें कुछ और उसको बेहतर बना सकती है, उसको और या तो कमतर बना सकती है। तो आनुषंगिक कल्पना वह चीज है जिसके हिसाब से, जिसके माध्यम से कोई कवि किसी चीज को बेहतर भी बना सकता है, बेकार भी बना सकता है, कुछ और जोड़ सकता है। पिछले वीडियो में मैंने एक पनीर का एग्जाम्पल दिया था कि कोई मार्केट से पनीर खरीद कर लाता है तो साधारण व्यक्ति के लिए सिर्फ वो पनीर है। पनीर हो गई आपकी प्राथमिक कल्पना, और पनीर में आप मिर्च मसाला बहुत सारा डालकर आप उसकी सब्जी बना देते हैं तो वो बहुत ही उसका खूबसूरत से बहुत बढ़िया सब्जी बनती है, तब वो हो गई आनुषंगिक कल्पना या द्वितीय कल्पना। अतः स्पष्ट है कि आनुषंगिक कल्पना का कार्य विकर्ण विलीन करना, फैलाना और मिलाना है, बाह्य को आंतरिक बनाना और इस प्रकार किसी भी वस्तु का पुनः सृजन करना है। मतलब एक तो हमने वस्तु को देखा और उसमें अपनी कल्पना के माध्यम से, अपनी प्रतिभा के माध्यम से, अपनी तर्क बुद्धि और ज्ञान के माध्यम से हम उन्हें उसको और बेहतर बना दिया। मतलब वो चीज हमको जैसी मिली थी उसमें हम अपना कुछ योगदान देकर उसका हम उसको बेहतर बना सकते हैं। तो यह जो क्षमता होती है यह क्या होती है, द्वितीयक या फिर आनुषंगिक कल्पना के कारण होती है। मतलब हम उन चीजों का पुनः सृजन करते हैं, पुनर्सृजन करते हैं। यह किसके कारण होता है पुनर्सृजन? यह होता है द्वितीय कल्पना के कारण। तो प्राथमिक और आनुषंगिक कल्पना में भेद या अंतर, यदि परीक्षा में आपको पूछा जाता है कि प्राथमिक और आनुषंगिक कल्पना में क्या भेद है या अंतर है, तो यह आप लिख सकते हैं। प्राथमिक कल्पना सहज भाव से वस्तुओं का ग्रहण करती है, मतलब जैसी हमको दिखाई देती है, जबकि आनुषंगिक कल्पना में जानबूझकर स्वोद्देश्य ढंग से चीजों की ग्राह्यता होती है। मतलब उसको हम जानबूझकर ग्रहण करते हैं, अपना फीलिंग्स, अपना इमोशंस और अपना ज्ञान, अपना तर्क बुद्धि सब लगा देते हैं, वह होती है द्वितीय कल्पना। प्राथमिक कल्पना मुख्यतः दृश्यमान जगत पर आधारित होती है, मतलब जैसा हमने देखा उसका बिंब हमारे दिमाग में बना, इमेज बना। जबकि आनुषंगिक कल्पना में आत्मा, बुद्धि, इंद्रिय संवेदन, भाव सभी का समावेश होता है। द्वितीय कल्पना में हम बहुत सारी चीजों को अपनी तरफ से जोड़ते हैं। प्राथमिक कल्पना का क्षेत्र सीमित है, जैसा हमने देखा, जैसा बिंब बना वैसा हमने उसको व्यक्त कर दिया, तो यह प्राथमिक कल्पना हो गई, तो इसका क्षेत्र सीमित होता है। जबकि आनुषंगिक कल्पना का क्षेत्र अत्यंत विस्तृत होता है, मतलब छोटी सी छोटी चीज को हम बढ़ा चढ़ा कर व्यक्त कर सकते हैं। एक साधारण से गुलाब के फूल को हम असाधारण बना सकते हैं, उसमें सौंदर्य बहुत दिखता है कवि को, उसमें ओस की बूंदें दिखती हैं, सूरज की किरणें पड़ रही है, वह पूरे बगीचे में अलग दिखाई दे रहा है, तो इसका क्षेत्र अत्यंत व्यापक होता है।
अब प्राथमिक कल्पना अपनी प्रकृति में संरचनात्मक होती है, अर्थात यह केवल निर्माण या संगठन करती है, जबकि आनुषंगिक कल्पना जगत कल्पना सृजन और ध्वंस, विघटन और संगठन दोनों कार्य करती है। प्राथमिक कल्पना कुछ नहीं करती, जैसा हमने देखा उसका इमेज बना, हमने उसको व्यक्त कर दिया, तो इसमें ज्यादा स्कोप नहीं होता। जैसे हम दो चीज देखें कि एक गुलाब का फूल है, वहीं पर एक गोंदा गोंदा का गेंदा का फूल है, है ना, दो फूल है समझ लीजिए। वहां पर हमने दोनों फूलों को देखा, व्यक्त कर दिया कि मैं बगीचे में गया था, वहां मैंने एक गुलाब का फूल देखा और एक गेंदा का फूल देखा, हम दोनों को जोड़ दिए कि बगीचे में दो फूल थे, ये हो गया। तो यह केवल जोड़ती है। और दूसरा हो गया आनुषंगिक कल्पना क्या करती है, और मैं सृजन और ध्वंस, विघटन और संगठन दोनों कार्य करती है। मतलब वह उसको बेहतर भी बना सकती है, उसमें अपना इमोशंस, फीलिंग्स और लॉजिक लगाकर, या उसको बेकार भी कर सकती है और अच्छा भी कर सकती है। मतलब आनुषंगिक कल्पना क्या करती है, मिला देती है चीजों को। और प्राथमिक कल्पना में भी मिलाते हैं, लेकिन सिर्फ उनको जोड़ते हैं और इसमें पूरा मिलाकर एकाकार कर देते हैं। प्राथमिक कल्पना स्वाभाविक रूप से हर किसी में विद्यमान रहती है, जबकि आनुषंगिक कल्पना की विद्यमानता विशेष रूप से दार्शनिक, रचनाकार और कलाकार में होती है। प्राथमिक कल्पना हर साधारण व्यक्ति में पाई जाती है, और जो द्वितीय कल्पना है, आनुषंगिक कल्पना है, वह केवल दार्शनिक, रचनाकार, कलाकार, साहित्यकार इत्यादि में पाई जाती है। प्राथमिक कल्पना का क्षेत्र भौतिक जगत का है, मतलब भौतिक जगत से हम अपने इमेजेस या बिंब उठाते हैं, कई में बनते हैं प्राथमिक कल्पना में। जबकि आनुषंगिक कल्पना में क्या होता है, भौतिक के साथ साथ आध्यात्मिक और आनुषंगिक कल्पना भौतिक के साथ साथ आध्यात्मिक और उच्च आदर्शों वाली होती है। लेकिन आनुषंगिक कल्पना में क्या होता है कि भौतिक जगत से हम चीजों को तो लेते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अपनी आध्यात्मिकता, अपने आदर्श, अपने विचार, अपने भाव, अपनी संवेदना, उन सबको मिला देते हैं। अब हम देखते हैं फैंसी स्वरूप और आयाम। फैंसी भी क्या है, कल्पना का ही एक रूप है। फैंसी को हिंदी में रम्य कल्पना, ललित कल्पना तथा बिंब निर्मात्री शक्ति अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो इसको अलग अलग बोलते हैं, हिंदी में अलग अलग नाम है। बिंब निर्मात्री मतलब बिंब या इमेज का निर्माण करना। बाहर प्रकृति में हम दृश्यमान जगत में हम कोई चीज को देखते हैं तो उसकी जो इमेज है, उसकी जो छवि है, है ना, तो उसका जो इमेज है हमारे दिमाग में बनता है, उसे ही कहते हैं बिंब। फैंसी शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द फैंटेसिया से मानी जाती है, जिसका संबंध कल्पना से है। वस्तुतः वस्तुतः कॉलरिज ऐसे आलोचक हैं जिन्होंने फैंसी के स्वरूप एवं आयाम पर गंभीरता से विचार किया और उसे कल्पना से सर्वथा अलग किया है। कॉलरिज ने बायोग्राफिया लिटरेरिया में लिखा है कि फैंसी या रम्य कल्पना देश और काल के बंधन से मुक्त स्मृति का ही एक रूप है और यह योजक के रूप में कार्य करती है। तो बायोग्राफिया लिटरेरिया में इन्होंने फैंसी और कल्पना में अंतर किया है। इन्होंने बताया कि फैंसी स्मृति का एक रूप है, हमारी मेमोरी का एक रूप है, जिस पर देश और काल और परिस्थितियों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।
और यह योजक के रूप में कार्य करती है, जोड़ने वाले रूप में कार्य करती है। आगे मैं उदाहरण के हिसाब से उदाहरण के माध्यम से आपको समझाऊंगा। दूसरे शब्दों में अगर कहें तो यह कहा जा सकता है कि फैंसी या रम्य कल्पना का स्वरूप सर्जनात्मक न होकर रचनाकार द्वारा कभी किसी समय में देखे हुए किसी दृश्य या चित्र को अनंतर अर्थात बाद में किसी संदर्भ में प्रस्तुत कर देना होता है। तो फैंसी क्या होता है? कोई स्मृति, पास्ट की स्मृति है कि जैसे कि कोई कवि है, वह चांदनी रात में नदी किनारे गया हुआ, उसने वहां पर देखा कि चांदनी रात है, एक नाव किनारे पर बंधी हुई है घाट से और नदी बह रही है। तो दो इमेजेस हैं, नाव वहां बंधी हुई है, नदी बह रही है, दो इमेज उसके दिमाग में बना। बाद में उसको याद आता है कि उसने कहीं कोई नदी बहती हुई देखी थी और एक नाव थी जो घाट पर बंधी हुई थी। यह इमेज उसके दिमाग में बंधा हुआ है। इन दोनों को जोड़कर वह किसी संदर्भ में प्रस्तुत कर देता है, उसके मतलब उसको व्यक्त कर देता है अपनी कविता के माध्यम से या फिर चित्र के माध्यम से। कवि होगा तो कविता लिख देगा। प्रायः फैंसी के अंतर्गत जिन दो भिन्न वस्तुओं का संयोजन किया जाता है वे अपने वैशिष्ट्य के साथ उपस्थित रहती हैं। फैंसी के माध्यम से दो चीजों को जोड़ा जाता है, लेकिन उनकी अपनी अलग अलग विशेषता मौजूद रहती है। फैंसी भी क्या है? कल्पना का एक रूप है जो स्मृति पर आधारित होता है। जैसे कि मैंने नदी किनारे वाला आपका उदाहरण बताया, तो जो नाव है वह अपनी विशिष्टता के साथ और जो नदी है बहती हुई नदी अपनी विशिष्टता के साथ, इन दोनों को उसने जोड़कर कविता लिख दिया, तो यह हो गई फैंसी। और कल्पना और फैंसी में मुख्य अंतर यही है कि कल्पना में रचनाकार दो भिन्न वस्तुओं के संयोजन से एक नई वस्तु का निर्माण कर देता है, जबकि फैंसी में दोनों वस्तुएं अलग अलग प्रतीत होती हैं। फैंसी में आपने देखा कि चांदनी रात में जो नदी है और जो नाव है दोनों अलग अलग चीजें हैं। इन दोनों को फैंसी के माध्यम से कवि ने जोड़ दिया, लिख दिया उनके बारे में कि नदी ऐसे बह रही थी और वहां पर नाव ऐसे बंधी हुई थी। अब कोई दूसरा कवि है जो कल्पना की सहायता से उसमें एक कल्पना करता है। एक कवि वहां पर जाता है नदी किनारे, वह देखता है कि चांदनी रात है, नदी किनारे एक नाव बंधी हुई है और नदी बहती हुई जा रही है। तो वह कवि कल्पना करेगा कि भले ही नाव यहाँ पर स्त्रीलिंग है, लेकिन वह कल्पना करेगा कि नाव है नायक और नायिका कौन है, नदी। तो जो नायिका है नदी, वह बलखाती हुई जा रही है, है ना, कमर मटकाती हुई बहती हुई चली जा रही है। तो वो कल्पना कर रहा है कि चांदनी रात है और नदी बहती हुई चली जा रही है, मतलब नायिका बखा नायिका क्या है, बलखाती हुई चली जा रही है, है ना, लंबे लंबे बाल हैं उसके, और किनारे पर जो नायक है मतलब वह है नाव, वह उसको एकटक देख रहा है और वह भी उसके आवेग में बहते चले जाना चाह रहा है। तो एक कल्पना है, कवि यहाँ पर कल्पना करता है कि जो नाव कौन है वह नायक है और नायिका कौन है, नदी है। नदी बहती हुई चली जा रही है, नायक उसको देख रहा है, तो नायक भी उसकी धारा में बह जाना चाहता है। तो वह जो नाव है वह नायक है जो नदी की धारा में बह जाना चाहता है, उसके आवेग में बह जाना चाहता है, उसके साथ एकाकार हो जाना चाहता है, यह कल्पना है। तब आप समझ गए होंगे। तो कल्पना क्या है, दो चीजों को मिला दिया और उसने एक नई चीज का निर्माण कर दिया, यह कल्पना है।
तो कल्पना और फैंसी के अंतर को इस प्रकार से समझा जा सकता है। कल्पना का स्वरूप सर्जनात्मक होता है जबकि फैंसी यांत्रिक होती है। मतलब कल्पना में सृजन का भाव होता है, कुछ नई चीज सृजित की जा सृजित की जाती है, जबकि फैंसी क्या होती है, यांत्रिक होती है। हमने दो इमेज को लाया और एक साथ जोड़ दिया, लेकिन कल्पना में दो इमेज को मिलाकर हमने तीसरा इमेज बना दिया। कल्पना शक्ति के लिए नैसर्गिक प्रतिभा का होना आवश्यक है, जबकि फैंसी को निपुणता के द्वारा भी सीखा जा सकता है। कल्पना शक्ति के लिए कवि में खुद की प्रतिभा होनी चाहिए, उसमें टैलेंट होना चाहिए, कैलिबर होना चाहिए, तभी कल्पना कर सकता है। और फैंसी के लिए क्या है, फैंसी को निपुणता के द्वारा भी सीखा जा सकता है। फैंसी को आप प्रयास करके सीख सकते हैं। कल्पना यौगिक की तरह है और फैंसी मिश्रण की तरह। कल्पना यौगिक की तरह है मतलब जैसे आप टमाटर की चटनी बनाते हैं मिक्सी में, तो आपने क्या टमाटर, मिर्च, धनिया, लहसुन और अदरक, इन सबको आपने मिक्सी या ग्राइंडर में डाल दिया, उसका चटनी बन गया, तो यह हो गया कल्पना। और फैंसी क्या हो गया, जैसे आप सलाद बनाते हैं, सलाद में आपने गाजर, मूली, प्याज, टमाटर, इन सब चीजों को डाला, तो ये आपने सबको इकट्ठा कर दिया तो सलाद बन गया। इसमें सभी अवयव, सभी घटक को आप अलग अलग आइडेंटिफाई कर पाते हैं, तो यह हो गया फैंसी। अर्थात कल्पना शक्ति के प्रयोग से किसी नए बिंब या दृश्य का सृजन होता है, जबकि फैंसी के प्रत्येक तत्व अपनी विशेषता को संरक्षित किए रहते हैं। तो इससे क्या होता है, कल्पना शक्ति में एक नया बिंब बन जाता है, एक नया दृश्य बन जाता है। जैसे टमाटर की चटनी बन गई, सब आपस में मिल गए तो एक नई चीज बन गई आपको। लेकिन फैंसी में क्या होता है, प्रत्येक तत्व की अपनी विशेषता बनी हुई रहती है। जैसे मूली है तो मूली जैसा टेस्ट आएगा, गाजर को खाएंगे गाजर जैसा लगेगा, टमाटर टमाटर जैसा लगेगा, प्याज प्याज जैसा लगेगा। तो यह हो गया आपका फैंसी। प्रत्येक तत्व का अपनी अलग विशिष्टता बनी रहती है। कल्पना शक्ति सदैव उदात्त और गरिमामय बिंबों का निर्माण करती है, जबकि फैंसी विशृंखल और अगंभीर भी हो सकती है। तो कल्पना के माध्यम से हम बहुत ही महान और श्रेष्ठ चीजों का निर्माण कर सकते हैं, जबकि फैंसी में यह क्षमता नहीं होती। फैंसी में ज्यादा गंभीरता और उसकी कोई स्कोप नहीं होता है गंभीरता का। कल्पना शक्ति सुसंबद्ध और सुगठित होती है, जबकि फैंसी केवल असमान वस्तु या बिंबों को एकत्र रखना भर है। फैंसी सिनेमा के पर्दे पर चार चित्रों को एक साथ रखने जैसा है। तो कल्पना कल्पना में क्या है, कवि या लेखक को ज्यादा प्रयास करना पड़ता है, तो यह क्या है, व्यवस्थित होती है। जबकि बिंब में क्या होता है, हमने अलग अलग इमेजेस को, जैसे नदी का इमेज है, नदी का बिंब है और नाव का बिंब है, है ना, दोनों को हमने जोड़ दिया। यहाँ यह ध्यान रखें कि मेरे ऊपर के उदाहरण में नदी और नाव शाब्दिक रूप से दोनों स्त्रीलिंग है। तो फैंसी चीजों को जोड़ती बस है, जबकि कल्पना क्या है, दोनों तीनों को जोड़कर नई चीजों का निर्माण करती है। अतः कॉलरिज ने अपने कल्पना विषयक चिंतन में प्राथमिक कल्पना को प्रथम स्थान पर रखा है, आनुषंगिक कल्पना को द्वितीय स्थान पर रखा है और फैंसी को सबसे अंत में रखा है। तो यह इसका कोई महत्व नहीं निर्धारित किया इन्होंने, सिर्फ यह बताया कि प्राथमिक कल्पना प्रथम स्थान पर है, आनुषंगिक कल्पना द्वितीय स्थान पर है और फैंसी तीसरे स्थान पर है। किसी को कम या ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं बताया यहाँ पर उन्होंने।
काव्य भाषा की संकल्पना, काव्य चिंतन के अंतर्गत काव्य भाषा का भी उन्होंने उस पर विचार व्यक्त किया है। काव्य की भाषा कैसी होनी चाहिए। कविता की रचना प्रक्रिया के दौरान सामान्य भाषा का आधार ग्रहण करते हुए तथा उसमें अपना अनुभव और व्यक्तित्व का समावेश करते हुए रचनाकार जिस भाषा का प्रयोग करता है उसे हम काव्य भाषा कहते हैं। मतलब जब कविता की रचना प्रक्रिया में जो कवि है वह साधारण भाषा तो उठाता है, सामान्य भाषा का तो चयन करता है, लेकिन उसमें जो स्वयं की प्रतिभा है, उसका व्यक्तित्व है, वह बहुत पढ़ा लिखा है, वह अनुभवी है, उसके आधार पर वह जिस भाषा का प्रयोग करता है, मतलब भाषा में थोड़ा परिवर्तन करके उस, उसका प्रयोग करता है, इसे कहा जाता है काव्य भाषा। कॉलरिज ने कविता के अन्य उपादानों अर्थात अवयवों के साथ साथ अपनी आलोचनात्मक पुस्तक बायोग्राफिया लिटरेरिया में काव्य भाषा पर भी सारगर्भित चर्चा की है। कॉलरिज काव्य भाषा पर विचार करते हुए लिखते हैं, किसी भी व्यक्ति की भाषा दूसरे व्यक्ति से उसके अपने ज्ञान, मेधा तथा संवेदना की गहराई के कारण अलग होती है। साथ ही किसी व्यक्ति की भाषा सर्वप्रथम तो अपने निजी वैशिष्ट्य को समाहित किए हो, किए होती है, उसके बाद उसमें अपने जाति, समाज अर्थात समुदाय के गुण सन्निहित होते हैं और तीसरे स्तर पर उसकी भाषा सार्वजनिक वाक्यांशों और पदों से युक्त होती है। मतलब कॉलरिज का यह कहना है कि प्रत्येक व्यक्ति की भाषा दूसरे व्यक्ति की भाषा से भिन्न होती है, क्योंकि वह जिस समुदाय का हिस्सा है, वह जितना पढ़ा लिखा है, जितना प्रतिभाशाली है, जितना उसमें टैलेंट और कैलिबर है, जितनी उसमें संवेदना है, इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, इसी के कारण प्रत्येक व्यक्ति की भाषा दूसरे व्यक्ति से अलग होती है। प्रत्येक व्यक्ति की भाषा की कुछ निजी विशिष्टता होती है। साथ ही हमारे आम जनजीवन में जो सार्वजनिक वाक्यांश हैं, जो मुहावरे या लोकोक्तियां हैं, उनका वह प्रयोग करता है, उन पदों का वह प्रयोग करता है। मतलब हर इंडिविजुअल की जो भाषा है, प्रत्येक व्यक्ति की जो भाषा है वह अलग अलग होती है। <clears throat> समाज या समुदाय, मतलब जो कोई लखनऊ लखनऊ में रहने वाला व्यक्ति है जिसको तहजीब का शहर कहा जाता है, तो वहाँ उसकी भाषा कुछ अलग टाइप की होगी, तहजीब और संस्कार भरे रहेंगे उसमें, और अलग अलग क्षेत्रों के हैं। जैसे कोई मुस्लिम समुदाय का व्यक्ति है तो वह अरबी फारसी शब्दों का ज़्यादा प्रयोग करेगा, और जैसे कोई तमिलनाडु का कोई ब्राह्मण व्यक्ति है तो उसकी भाषा कुछ अलग होगी, उत्तर प्रदेश के ब्राह्मण व्यक्ति हैं तो उनकी भाषा कुछ अलग होगी। यहाँ मैं समुदाय की बात कर रहा हूँ, तो आदिवासी समुदाय से संबंधित हैं तो आदिवासी समुदाय के शब्द कुछ अलग होंगे, तो इन सब का प्रभाव उस पर पड़ता है। कॉलरिज का यह भी मानना है कि किसी एक ही समुदाय के दो व्यक्तियों की भाषा भी एक दूसरे से सर्वथा अलग होती है। अब भले ही एक ही समुदाय में दो व्यक्ति पैदा हुए हैं, है ना, एक ही समुदाय में भले ही दो व्यक्ति पैदा हुए हैं, लेकिन उनकी भाषा अलग अलग होगी, तो उनके पारिवारिक पृष्ठभूमि कैसी है और वो खुद कितने प्रतिभाशाली हैं, कितनी किताबों का उन्होंने अध्ययन किया है, तो उनकी भाषा भी अलग हो सकती है। कॉलरिज ने अपने काव्य भाषा विषयक चिंतन में सार्वजनिक भाषा की संकल्पना पर जोर दिया है। सार्वजनिक भाषा मतलब एक ऐसी भाषा जिसका सभी लोग प्रयोग कर सकें, समझ सकें, जो सरल हो, ग्रहणीय हो, सहज और सरल हो, जिसको सभी लोग समझ सकें।
कविता को गद्य से अलग मानते हुए कॉलरिज लिखते हैं कि कविता छंद में लिखी जाती है। छंद होता है जिसमें मीटर होता है, मात्रा है ना, दोहा सोरठा इस टाइप का। कविता छंद में लिखी जाती है, इसलिए उसका शब्द विन्यास अलग होता है, है ना। निश्चित मात्राओं का प्रयोग करना पड़ता करना पड़ता तो कविता में हमको निश्चित रूप से मात्राओं का प्रयोग करना पड़ता है। कविता छंद में लिखी जाती है। कॉलरिज की पंक्तियां हैं, इसको याद करना है आपको, छंद में क्यों लिखते थे वो। I write in metre because I am about to use a language different from that of prose. मैं मीटर में लिखता हूं, मैं छंद में लिखता हूं, क्योंकि मुझे मालूम है कि कविता की जो भाषा होती है वह गद्य की भाषा से अलग होती है। अब कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ का काव्य भाषा काव्य भाषा संबंधी चिंतन और तुलनात्मक विवेचन। वर्ड्सवर्थ ने भी इस पर विचार किया हुआ है। काव्य भाषा, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेक्चर बनाऊंगा, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया हुआ है। लेकिन यहाँ हम संक्षेप में देख लेते हैं कि दोनों के काव्य भाषा संबंधी चिंतन और विचार कितने अलग हैं। कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ दोनों अंग्रेजी की रोमांटिक कविता के प्रसिद्ध कवि हैं। आलोचक और चिंतक के रूप में भी दोनों रचनाकारों की ख्याति है। कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ की मैत्री भी साहित्य जगत में विख्यात है और इसी मैत्री का परिणाम था लिरिकल बैलड्स का प्रकाशन। कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ बहुत ही गहरे मित्र थे और इन दोनों ने मिलकर एक कवि एक काव्य संकलन लिखा, लिरिकल बैलड्स। लिरिकल बैलड्स के चार संस्करण क्रमशः सत्रह सौ अंठानवे, अठारह सौ, अठारह सौ दो और अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में प्रकाशित हुए। इस संग्रह के संपादक कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ थे और इसे स्वच्छंदतावादी काव्य आंदोलन का घोषणा पत्र भी कहा गया। विलियम वर्ड्सवर्थ ने इस संग्रह की भूमिका भी लिखी थी। विलियम वर्ड्स ने वर्थ ने इसकी भूमिका लिखी थी, preface to the lyrical ballads, और इसे स्वच्छंदतावादी आंदोलन का घोषणा पत्र कहा जाता है। घोषणा पत्र मतलब स्वच्छंदतावादी आंदोलन क्या है, उसका आदर्श क्या है, उसका स्वरूप कैसा है, उसकी शैली कैसी है, उसका रूप कैसा है, इस सब को उन्होंने व्यक्त किया। और hindi sahitya में छायावाद में जो पल्लव पंत के जो पल्लव की भूमिका है, सुमित्रानंदन पंत ने पल्लव की जो भूमिका लिखी है उसको भी छायावाद का घोषणा पत्र कहा जाता है। कई परीक्षाओं में यह पूछा जाता है। छायावाद का घोषणा पत्र पंत के पल्लव की भूमिका है और स्वच्छंदतावाद जिसे अंग्रेजी में रोमांटिसिज्म कहा जाता है उसका घोषणा पत्र है preface to the lyrical ballads written by William Wordsworth. इसलिए मैं आपको बताता हूं कि बहुत सारी चीजों को मैं आपको बताता हूं, ये सारी चीजें कंपटीशन एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, चाहे आप U G C NET, N T A NET की तैयारी कर रहे हो, चाहे कहीं भी तैयारी कर रहे हो, चाहे साक्षात्कार हो। तो मैं आपकी अवधारणाओं को स्पष्ट करने का प्रयास करता हूं। hindi sahitya के आप छात्र हैं, आपके मन में अवधारणाएं पूरी क्लियर स्पष्ट होनी चाहिए।
तो आप सबसे मेरी पुनः गुजारिश है कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और यहाँ तक देखते आ चुके हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही कमेंट बॉक्स में टिप्पणी लिखकर जरूर बताएं कि मेरा आज का यह प्रयास आपको कैसा लगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में एडवर्टीजमेंट शीर्षक से और बाद में अठारह सौ ईस्वी में प्रेफस टू लिरिकल बैलेड शीर्षक से इसका जो जो भूमिका लिखा था विलियम वर्ड्सवर्थ ने। इन भूमिकाओं का दस्तावेजी महत्व इस दृष्टि से है कि वर्ड्सवर्थ ने अपनी भूमिका में इस बात की जोरदार ढंग से पैरवी की है कि कविता हमारी स्वैच्छिक भावनाओं का स्वतः प्रवाह है और किसी भी प्रकार का बंधन या रूढ़ियां कविता की रचना प्रक्रिया में अवरोध उत्पन्न करती है। जिस प्रकार कोई नदी बहती चली जाती है और वह किसी भी प्रकार के अवरोधों पर ध्यान नहीं देती, नदी स्वच्छंद अपना प्रवाहित होते चली जाती है, ठीक वैसे ही कविता होती है कि हमारे मन में कोई पावरफुल फीलिंग्स आते हैं, बहुत ही तीव्र भावना का आवेग आता है और हम उसको स्वाभाविक रूप से लिखते चले जाते हैं। इसीलिए कविता को किसी भी प्रकार के नियम कानून, रूढ़ी या प्रथा के दायरे में नहीं बांधा जाना चाहिए। तो वर्ड्सवर्थ कविता की परिभाषा देते हुए लिखते हैं, ऊपर भी हमने इसका उल्लेख किया हुआ है, poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings. कविता हमारी सशक्त भावनाओं का स्वतः स्फूर्त उछलन है। लिरिकल बैलेड्स की भूमिका में वर्ड्सवर्थ ने कविता की विषय वस्तु, काव्य भाषा तथा कवि के महत्व पर प्रकाश डाला है। मेरे अगले एपिसोड में मैं इन सब चीजों पर चर्चा करूंगा। यद्यपि यह सच है कि लिरिकल बैलेड्स का प्रकाशन कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ दोनों के विचार साम्य के कारण संभव हुआ, फिर भी बाद में कॉलरिज ने वर्ड्सवर्थ के अनेक विचारों के प्रति अपनी असहमति व्यक्त की, विशेषकर काव्य भाषा विषयक चिंतन के प्रति। हालांकि दोनों ने मिलकर लिरिकल बैलेड्स को लिखा था, लेकिन जो भाषा संबंधी अवधारणा है कि काव्य की भाषा कैसी होनी चाहिए, तो वर्ड्सवर्थ का जो विचार था, तो बाद में जो कॉलरिज है तो इनकी विचारधारा उनसे अलग हो गई। तो वर्ड्सवर्थ कोई अलग बात कह रहे थे और जो कॉलरिज थे इनकी विचारधारा काव्य भाषा के संबंध में कुछ अलग थी। कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ दोनों के काव्य भाषा विषयक चिंतन विपरीत ध्रुवांतों पर स्थित है, मतलब दो अलग अलग धुरी है, एक की सोच उत्तर है तो दूसरे की सोच दक्षिण है। जहां वर्ड्सवर्थ की मान्यता थी कि काव्य भाषा आम बोलचाल की भाषा का ही एक प्रकार है तथा कविता की भाषा और गद्य की भाषा में वस्तुतः कोई गुणात्मक भेद नहीं होता। वर्ड्सवर्थ का क्या मानता था मानना था कि काव्य की भाषा क्या होनी चाहिए, आम बोलचाल की भाषा होनी चाहिए, सहज सरल और बोधगम्य होनी चाहिए, आम बोलचाल की भाषा होनी चाहिए। साथ ही गद्य और पद्य की भाषा में कोई अंतर नहीं है, यह कहा विलियम वर्ड्सवर्थ ने। कॉलरिज दूसरी ओर कॉलरिज की मान्यता है कि कविता मूलतः एक छंदोबद्ध रचना है और काव्य और गद्य की भाषा तो भिन्न भिन्न होती है, तो यह उनसे अलग है। इनका कहना है कि नहीं, कविता की जो भाषा है उसमें छंद बहुत जरूरी है, उसमें एक मीटर होना चाहिए, मात्रा का निर्धारण होना चाहिए कि किस पंक्ति में कितनी मात्रा रहेगी, छंद है, छंदोबद्ध रचना है। और काव्य और गद्य की भाषा तो बिल्कुल अलग है, दोनों में कोई आपस में कोई संबंध नहीं है।
दोनों की भाषा भिन्न भिन्न है। यहाँ यहाँ तक कि तर्काश्रित और वैचारिक रचनाओं का गद्य भी आम बोलचाल की भाषा से भिन्न होती है। उन्होंने बोला गद्य में भी दो प्रकार की भाषाएं होती है, जो तर्क पर आधारित जो भाषा है वह अलग होगी, और दूसरी जो आम बोलचाल की भाषा है, जो वैचारिक भाषा है कोई, तो उसकी भाषा अलग होगी। मतलब कई लेख है जो तर्क पर आधारित है, कोई ऐसा लेख लिखा गया है तर्क पर आधारित है तो वह क्या है, उसकी भाषा अलग होगी। और सामान्य जो वैचारिक है, जो हमारे विचारों और हमारी भावनाओं को व्यक्त करता है, उसकी भाषा गद्य में भी अलग होगी। मतलब गद्य में भी भाषाओं में अलग अलग भाषाएं होती है। तो कॉलरिज के काव्य विषयक काव्य भाषा विषयक चिंतन के सूत्र वस्तुतः ज्ञान और बुद्धि संवेदना में विन्यस्त है। मतलब कॉलरिज की काव्य भाषा किस पर आधारित है? ज्ञान, बुद्धि और संवेदना, नॉलेज, इंटेलिजेंस एंड फीलिंग। दूसरे शब्दों में अगर कहें तो कह सकते हैं कि कॉलरिज के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति की भाषा उसके ज्ञान, विचार और संवेदना पर आधारित होती है, इसीलिए एक व्यक्ति की भाषा दूसरे व्यक्ति से भिन्न होती है। कॉलरिज के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति की भाषा भिन्न भिन्न होती है, जो उसका ज्ञान, उसके विचार और उसके इमोशंस, संवेदना पर आधारित होती है, इसलिए हर व्यक्ति की भाषा दूसरे व्यक्ति की भाषा से भिन्न होती है। साथ ही कॉलरिज की मान्यता है कि भाषा और जातीयता, सामुदायिकता का भी गहरा संबंध है। मतलब जो व्यक्ति जिस समुदाय में जन्म लेता है उसी के आधार पर उसकी भाषा भी निर्धारित होती है। कोई मनुष्य जिस समुदाय में रहता है उस समुदाय का उसकी भाषा पर गहरा असर होता है। कॉलरिज कहते हैं कि वर्ड्सवर्थ की यह मान्यता है कि कविता की भाषा और गद्य की भाषा में कोई भेद नहीं, इस आधार पर खारिज हो जाती है कि कविता और गद्य दोनों के शब्द विन्यास में बहुत अंतर होता है। मतलब कविता में हम शब्दों को अलग प्रकार से जमाते हैं जिसमें लय और छंद का प्रयोग करते हैं, लेकिन गद्य में गद्य में हमको छंद और लय की आवश्यकता नहीं होती, इसलिए गद्य और पद्य की भाषा अलग अलग होती है। साथ ही व्यक्ति जिस समुदाय में जन्म लेता है उसी के आधार पर उस समुदाय का प्रभाव उसकी भाषा पर देखी जाती है और एक ही समुदाय मतलब उस समुदाय के व्यक्तियों की भाषा अन्य समुदाय के व्यक्तियों की भाषा से अलग होती है। तो कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ के काव्य भाषा विषयक चिंतन में तुलनात्मक विवेचन यहाँ पर हम देखते हैं कि इन दोनों में क्या अंतर है। वर्ड्सवर्थ की मान्यता है कि काव्य भाषा आम बोलचाल की भाषा का ही एक रूप है, जबकि कॉलरिज का मानना है कि कविता की भाषा विशिष्ट और अर्थगर्भी होती है। वर्ड्सवर्थ के अनुसार काव्य भाषा आम बोलचाल की भाषा है, जबकि कॉलरिज के अनुसार काव्य की भाषा विशिष्ट होती है, उसके शब्दों में एक विशेष अर्थ होता है। वर्ड्सवर्थ की मान्यता है कि काव्य भाषा और गद्य भाषा में कोई गुणात्मक अंतर नहीं है। इसके विपरीत कॉलरिज कहते हैं कि काव्य के लिए एक भिन्न और सुनिश्चित शब्द विन्यास अनिवार्य है। मतलब काव्य भाषा, वर्ड्सवर्थ का मान्यता है कि काव्य भाषा का मतलब गद्य और पद्य की भाषा एक जैसी होती है, जबकि कॉलरिज कहते हैं कि कविता की भाषा गद्य की भाषा से अलग होती है, क्योंकि कविता की भाषा में एक निश्चित क्रम होता है, लय होता है और छंद होता है, और एक निश्चित रूप से शब्दों का क्रम होता है। वर्ड्सवर्थ के अपने काव्य भाषा विषयक चिंतन में निजी व्यक्तित्व या वैयक्तिक पक्ष की अवहेलना है। वर्ड्सवर्थ के ने यहाँ पर नहीं बताया कि व्यक्ति के खुद का व्यक्तित्व का उसका उसकी भाषा पर कोई प्रभाव पड़ता है क्या, मतलब उसके व्यक्तिगत जो उसका व्यक्तित्व है उसकी उसकी भाषा पर कोई प्रभाव होता है कि नहीं होता है। लेकिन कॉलरिज की मान्यता है कि प्रत्येक व्यक्ति की भाषा प्रथमतः उसके ज्ञान, मतलब वह कितना ज्ञानी है, बुद्धि कितनी बुद्धि है उसमें, और उसकी संवेदना कि उसमें कितने इमोशंस हैं, संवेदना है, इस पर निर्भर करती है। फिर उसके निजी व्यक्तित्व और जातीय गुणों पर, इसके बाद उसका निजी व्यक्तित्व कैसा है और जातीय गुण किस समुदाय में उसने जन्म लिया है, ये सभी चीजें उसकी भाषा को प्रभावित करती है। कवि काव्य और कविता विषयक चिंतन, तो इन्होंने इस पर क्या चिंतन किया। सैमुअल टेलर कॉलरिज के काव्य चिंतन का महत्व इस दृष्टि से बढ़ जाता है कि उन्होंने अपनी चिंतन परिधि के अंतर्गत कवि, काव्य और कविता तथा कला आदि बिंदुओं पर पर्याप्त प्रकाश डाला है। इन पर इन्होंने विचार किया है बायोग्राफिया लिटरेरिया में। कॉलरिज का स्वयं का व्यक्तित्व बहुआयामी था, बहुत सारा बहुत सारी चीजों का ज्ञान था, धर्म, दर्शन, अध्यात्म, इतिहास, राजनीति तथा पत्रकारिता, इन सब का इनको विलक्षण ज्ञान था। यही कारण है कि वे कवि से बहुज्ञता की आशा रखते हैं। इसी कारण से वे चाहते हैं कि जो कवि हैं वे क्या है, बहुज्ञ होने चाहिए, बहुत ही बहुत सारे विषयों का उन्हें ज्ञान होना चाहिए। कवि के लिए उनकी कुछ अर्हताएं थी, मतलब कवि के लिए उनके हिसाब से कवि में कुछ योग्यता होनी चाहिए। एक कवि से कॉलरिज गुणग्राहिता, गुणग्राहिता मतलब गुणों को ग्रहण करना, गुणों को समझना, और मासूमियत, सरलता और दृढ़ता, यथार्थ और दार्शनिकता आदि की आशा रखते थे। तो काव्य मतलब ये सारी चीजें होनी चाहिए। कवि में क्या होनी चाहिए? गुणग्राहिता होनी चाहिए, गुणों को, दूसरों के गुणों को समझने महसूस करने की क्षमता होनी चाहिए, मासूमियत होनी चाहिए, सहज सरल व्यवहार होना चाहिए, उसमें सरलता होनी चाहिए और उसमें दृढ़ता होनी चाहिए, और यथार्थ और दार्शनिकता की आशा रखते हैं। यथार्थ को महसूस करने की क्षमता होनी चाहिए और थोड़ी बहुत उसमें दार्शनिकता भी होनी चाहिए। तो काव्य मतलब पोएसी और कविता मतलब पोएट्री। काव्य को उन्होंने अलग किया है, कविता को उन्होंने अलग किया है, दोनों अलग अलग चीजें हैं इनके हिसाब से। काव्य, पोएसी और कविता पोएट्री कॉलरिज ने अलग अलग संदर्भों में प्रयुक्त किया है। इन दोनों शब्दों का प्रयोग उन्होंने अलग अलग संदर्भों में किया है। कॉलरिज के मतानुसार काव्य पोएसी और शब्द, कॉलरिज के अनुसार जो काव्य शब्द है, पोएसी शब्द अत्यंत व्यापक अर्थ समाहित किए हुए हैं। उनके अनुसार इसका अर्थ बहुत ही व्यापक है।
इस प्रकार कॉलरिज ने काव्य मतलब पोएसी और कविता मतलब पोएट्री, इन दोनों को अलग अलग संदर्भों में प्रस्तुत किया है। कॉलरिज के मतानुसार काव्य और पोएसी शब्द अत्यंत व्यापक अर्थ समाहित किए हुए है। मतलब काव्य का संबंध बहुत ज्यादा व्यापक होता है, इसका अर्थ बहुत व्यापक होता है। काव्य के अंतर्गत दर्शन, कला, चित्र आदि बहुत कुछ सम्मिलित है, ये सभी काव्य के अंतर्गत में आते हैं। काव्य उन व्यक्तियों तक ही सीमित नहीं है जो छंदोबद्ध भाषा का प्रयोग करना जानते हैं। मतलब काव्य का संबंध केवल कवियों तक ही नहीं है जो छंदोबद्ध भाषा का प्रयोग जानते हैं। इसके विपरीत कविता वह है जिसका माध्यम शब्द हो। कविता का माध्यम शब्द होता है। कॉलरिज ने बायोग्राफिया लिटेरिया में कविता की जो परिभाषा दी है वह ध्यान देने योग्य है। इन्होंने कविता को परिभाषित इस प्रकार किया है बायोग्राफिया लिटेरिया में, कविता वह विशिष्ट संरचना है जो विज्ञान से इस अर्थ में अलग है, जहां विज्ञान का प्रत्यक्ष प्रयोजन सत्य होता है वहीं कविता का आनंद होता है। मतलब विज्ञान की भाषा और कविता की भाषा दोनों अलग अलग होती है। इनमें अलग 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 प्रकार की भाषा का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि कविता का उद्देश्य क्या है, आनंद प्रदान करना होता है, लेकिन जो विज्ञान का प्रयोजन क्या होता है, प्रत्यक्ष प्रयोजन ज्ञान प्रदान करना या तर्क और सत्य पर आधारित होता है। कविता जहां भावनाओं पर आधारित होती है और इसका उद्देश्य होता है आनंद प्रदान करना, वहीं पर कविता का वहीं पर विज्ञान का प्रयोजन क्या होता है, तर्क और विश्लेषण के आधार पर हमको ज्ञान प्रदान करना है ना, सत्य का प्रतिपादन करना। स्पष्ट है कि कॉलरिज कविता का प्राथमिक उद्देश्य आनंद को मानते हैं, जबकि विज्ञान का आग्रह तथ्य और सत्य पर होता है। मतलब ये कविता बोलते हैं कविता का प्राथमिक उद्देश्य आनंद प्रदान करना है, जबकि विज्ञान का उद्देश्य क्या है, तथ्य और सत्य को प्रदान करना है ना, इसके बारे में जानकारी देना। विज्ञान और कविता में एक महत्वपूर्ण भेद यह है कि विज्ञान आनंदानुभव में उतना समर्थ नहीं है, जबकि कविता की गति सत्य और आनंद दोनों में होती है। मतलब विज्ञान हमको सिर्फ सत्य और तथ्य प्रदान करता है, जबकि कविता हमको सत्य भी प्रदान करती है, आनंद भी प्रदान करती है। तो ये सारी बातें हैं। इसके बाद कॉलरिज के कविता संबंधी दृष्टिकोण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्ष है छंद पर आग्रह। तो कविता के संबंध में क्या बोलते हैं, छंद प्रयोग के संबंध में विशेष आग्रह करते हैं कि कविता में अनिवार्य रूप से छंदों का प्रयोग किया जाना चाहिए। कॉलरिज छंदोबद्ध रचना को ही कविता मानते हैं, अर्थात छंदहीन कोई भी रचना, साहित्यिक रचना भले ही हमें आनंदित करे, कॉलरिज उसे कविता मानने से इनकार करते हैं। मतलब कोई भी रचना भले वह कविता ही क्यों ना हो, यदि उसमें छंदों का समुचित प्रयोग नहीं किया गया है तो वह क्या है, भले ही वह हमको आनंद प्रदान करती है लेकिन वह कविता तो नहीं है, उसे कविता ही नहीं मानते जिसमें छंद का प्रयोग नहीं हुआ है। इस प्रकार कॉलरिज ने कविता के रूप पक्ष और अंतरंग पक्ष दोनों पर भी अपने विचार प्रकट किए। रूप पक्ष मतलब जो बाहरी आवरण है उसका, छंद और शैली कैसी होनी चाहिए सब, और अंतरंग पक्ष मतलब कंटेंट कैसी होनी चाहिए, भाषा कैसी होनी चाहिए, दोनों पर विचार व्यक्त किया है। मतलब भाव पक्ष और कला पक्ष दोनों पर।
कॉलरिज और छायावादी कवियों का काव्य चिंतन, तो देखते हैं कॉलरिज और रोमांटिक कवियों का काव्य चिंतन में क्या है, किस टाइप का काव्य चिंतन है। मतलब एक्चुअल में यहाँ पर रोमांटिसिज्म का जो काव्य चिंतन है उसका उल्लेख किया गया है। कॉलरिज अंग्रेजी की रोमांटिक काव्यधारा के कवि आलोचक थे और अब यह एक स्वीकृत तथ्य है कि हिंदी की छायावादी कविता ने पर्याप्त प्रभाव अंग्रेजी के रोमांटिक काव्य आंदोलन से ग्रहण किया है। मैं बता चुका हूं कि भारतीय जो छायावादी कविता है यह इसी अंग्रेजी रोमांटिसिज्म पर आधारित है। हिंदी के छायावादी काव्य आंदोलन पर यह प्रभाव विषय वस्तु तथा शिल्प दोनों स्तरों पर प्रभाव पड़ा है। मतलब विषय वस्तु क्या होनी चाहिए कविता की और उसका शिल्प कैसा होना चाहिए, शिल्प विधान मतलब बाहरी आवरण कैसा होना चाहिए, इस पर प्रभाव पड़ा है। जैसे अंग्रेजी का रोमांटिक कविता आंदोलन ने जिस प्रकार मुक्ति की कामना की और प्रकृति की ओर लौटो का नारा दिया तथा एक विराट मानवता का स्वप्न देखा, है ना। जैसे आप कामायनी में देख सकते हैं विराट मानवता का स्वप्न, प्रकृति की ओर लौटो सुमित्रा नंदन पंत का आप देख सकते हैं, जिन्हें प्रकृति का चित्रित कवि कहा जाता है। मुक्ति की कामना, वरदे वीणा वादिनी वरदे प्रिय स्वतंत्र रव अमृत मंत्र नव भारत में भर दे, निराला की ये कविता है। तो ये सब प्रभावित है इसी से। उसी प्रकार हिंदी की छायावादी कविता में भी स्वातंत्र्य चेतना, स्वतंत्रता की चेतना और प्रकृति चित्रण और मानवता की जय की उद्घोषणा मिलती है। छायावाद के जो चार कवि हैं उनमें इन सब चीजों को आप देख सकते हैं। तो छायावादी कविता इसी पर आधारित है। और हिंदी की छायावादी कविता में पाश्चात्य अलंकारों, कौन कौन से पाश्चात्य अलंकार हैं? मानवीकरण, मतलब मानव के रूप में, व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत करना प्रकृति को, या है ना, विरोधाभास तथा विशेषण विपर्य, विशेषण विपर्य मतलब विपरीतता, ट्रांसफर्ड एपिथेट का जो प्रयोग दिखाई देता है वह भी अंग्रेजी की रोमांटिक कविता के प्रभाव के फलस्वरूप है। मतलब यह जो विभिन्न प्रकार के अलंकार हैं, मानवीकरण, विरोधाभास, विशेषण विपर्य, ये वहीं से आए हैं रोमांटिक कविता से, हिंदी में छायावादी कविता में। लिरिकल बैलेड्स की भूमिका में जिस प्रकार रोमांटिक कवियों ने अपने ऊपर लगे आरोपों का उत्तर दिया और रोमांटिक कविता को पाठक जगत के समक्ष उजागर करने की चेष्टा की, लगभग उसी प्रकार हिंदी के छायावादी कवियों ने छायावाद को स्पष्ट करने के लिए आलोचना के मार्ग को चुना। तो लिरिकल बैलेड्स में कवियों पर आ, मतलब कवियों पर, छायावादी कवियों पर जो आरोप लगाए गए थे स्वच्छंदतावादी कवियों पर, उसके लिए लिरिकल बैलेड्स में उन्होंने अपने दार्शनिक विचारों को स्पष्ट किया था। वैसे ही हिंदी जो छायावादी कवि हैं उन पर भी आरोप लगे थे, आक्षेप लगे थे, इसकी इसको स्पष्ट करने के लिए, इन आरोपों का उत्तर देने के लिए विभिन्न कवियों ने अपनी कविताओं में भूमिकाएं लिखी, जिसमें पंत का पल्लव का जो घोषणा पत्र है सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, जिसे छायावाद का घोषणा पत्र कहा जाता है। छायावादी चतुष्टयी मतलब चार लोगों का समूह के चारों कवियों जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला तथा महादेवी वर्मा, ये जो चार कवि हुए हैं छायावाद के, इन्होंने स्वतंत्र पुस्तकें लिखकर तथा अपने काव्य संकलनों की भूमिकाओं के द्वारा छायावादी कविता के वैशिष्ट्य पर प्रकाश डालने की कोशिश की। इन्होंने अपने काव्य संकलन की भूमिका लिखी या फिर इन्होंने अलग से लेख लिखे, आलोचनात्मक कृतियां लिखी और इसके आधार पर इन्होंने छायावादी कविता की विशिष्टता को स्पष्ट करने का प्रयास किया। इस दृष्टि से जयशंकर प्रसाद की कृति काव्य और कला तथा अन्य निबंध, निराला की प्रबंध प्रतिमा, रविंद्र प्रबंध प्रतिमा और रविंद्र कविता कानन, पंत की पल्लव की भूमिका, यह सबसे महत्वपूर्ण है, पंत की पल्लव की भूमिका है ना, पंत की पल्लव की भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। और महादेवी वर्मा द्वारा लिखित माया यामा की भूमिका का उल्लेख किया जा सकता है। तो ये निराला के लंबे आलोचक आलोचनात्मक निबंध पंत और पल्लव की चर्चा की जा सकती है। कहना यह है कि छायावाद के सभी कवियों ने छायावाद पर लगने वाले विभिन्न आरोपों के उत्तर देने के लिए आलोचना कर्म को अपनाया और इस प्रकार हिंदी में कवि आलोचक की परंपरा की शुरुआत हुई। मतलब छायावादी कवियों पर जो आरोप लगाए गए थे, आक्षेप लगाए गए थे व्यक्तिवादी होने का और अपने आत्मानुभूति को व्यक्त करने का, इसका उत्तर देने के लिए इन्होंने जो लेख लिखे और इसके कारण इन्होंने आलोचनात्मक कर्म को भी अपनाया। मतलब पहले कवि केवल कवि हुआ करते थे और आलोचक अलग हुआ करते थे, <clears throat> लेकिन इसके बाद क्या हुआ, कवियों ने ही आलोचना का काम भी चालू कर दिया। तो कवि और आलोचक एक ही व्यक्ति कवि भी है, वही व्यक्ति आलोचक भी है। तो इस प्रकार कवि आलोचक की परंपरा की शुरुआत हुई। कल्पना छायावादी कविता की महत्वपूर्ण विशेषता रही है। छायावादी कवियों ने कल्पना शक्ति के प्रयोग द्वारा नए नए बिंबों का अपने काव्य में प्रयोग किया है। अब बिंब क्या है मैं बता चुका हूं, बिंब के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो कल्पना शक्ति के द्वारा नए नए बिंब, नए नए इमेजेस का प्रयोग किया है अपनी कविता में कल्पना के माध्यम से। प्रसाद जी द्वारा प्रयुक्त खिला हो ज्यों बिजली का फूल बिंब अत्यंत चर्चित हुआ। प्रसाद जी की कहानी में यह पंक्ति आती है, खिला हो ज्यों बिजली का फूल, जिसमें उन्होंने श्रद्धा के सौंदर्य का वर्णन किया है। छायावादी कवियों द्वारा कल्पना को इतना अधिक महत्व दिया जाना निश्चय ही कॉलरिज का प्रभाव दर्शाता है। मतलब कॉलरिज का ही प्रभाव था कि छायावादी कवियों ने कल्पना को बहुत ज्यादा महत्व दिया। इसके साथ ही जिस प्रकार कॉलरिज ने कविता में छंदों के महत्व को स्वीकारा, मतलब एक मीटर होना चाहिए, प्रॉपर मात्रा होना चाहिए, छंद का प्रयोग किया जाना चाहिए, उसी प्रकार छायावादी कवियों ने भी छंद को यथेष्ट महत्व प्रदान किया। अपवाद स्वरूप निराला जरूर मुक्त छंद की बात करते हैं, लेकिन निराला क्या है, थोड़ा विद्रोही और क्रांतिकारी कवि थे, ये भी मुक्त छंद की बात करते हैं और इन्होंने कविता की मुक्ति को, छंद की मुक्ति को ही कविता की मुक्ति भी माना है। निराला कहते हैं कि छंद की मुक्ति ही कविता की मुक्ति है। तो निराला थोड़ा अलग है, क्रांतिकारी कवि है, बाकी सबने स्वीकार किया है। अब हम देखते हैं उपसंहार, फाइनली देखते हैं।
उपसंहार या निष्कर्ष कि अभी तक हमने क्या पढ़ा, यह आपको लिखना जरूरी रहता है। यह उपसंहार शब्द लिखने की जरूरत हालांकि नहीं होती है परीक्षा में। सैमुअल टेलर कॉलरिज अंग्रेजी के रोमांटिक काव्य आंदोलन अर्थात रोमांटिसिज्म के प्रसिद्ध कवि आलोचक हैं। वर्ड्सवर्थ के साथ मिलकर उन्होंने लिरिकल बैलेड्स का संपादन किया, जिसे रोमांटिक कविता का घोषणा पत्र कहा जाता है। बायोग्राफी लिटरेरिया कॉलरिज की अत्यंत चर्चित आलोचनात्मक पुस्तक है, जिसमें काव्य संबंधी उनके चिंतन की जानकारी मिलती है। कॉलरिज के काव्य चिंतन के अंतर्गत कल्पना, प्राथमिक कल्पना है ना, कल्पना, प्राथमिक कल्पना, ललित कल्पना, फैंसी, काव्य भाषा तथा कवि, काव्य और कविता विषय समावेशित हैं। इसके साथ ही कॉलरिज ने रचना प्रक्रिया के प्रश्न पर भी गंभीरता से विचार किया है। कॉलरिज ने रचना प्रक्रिया में कल्पना के महत्व को रेखांकित करते हुए इसके दो भेद किए हैं, प्राथमिक कल्पना और आनुषंगिक कल्पना। मतलब उन्होंने कल्पना को बहुत महत्व भेद दिया है, महत्व दिया है और कल्पना को दो भागों में विभाजित किया है, प्राथमिक कल्पना और आनुषंगिक कल्पना। और कॉलरिज की दृष्टि में दृश्यमान जगत की अनेक वस्तुओं, पदार्थों, प्राणी एवं स्थान को ग्रहण करने वाली शक्ति ही प्राथमिक कल्पना है। इसकी तुलना में आनुषंगिक कल्पना मनुष्य के मस्तिष्क की वह क्षमता है जिसके कारण वह विभिन्न वस्तुओं, प्राणियों और स्थानों को अपनी इच्छा के अनुसार निर्मित करता है। अर्थात आनुषंगिक कल्पना सायास, प्रयत्न साध्य और अंतःशक्ति है जो वस्तुओं को अलग प्रकार से देखती है। प्राथमिक कल्पना के माध्यम से हम प्रकृति के चीजों को सामान्य रूप में ग्रहण करते हैं, उन्हें अलग अलग प्रकार से पहचानते हैं, और आनुषंगिक कल्पना के माध्यम से हम उसमें अपने ज्ञान, अपनी संवेदना, अपने तर्क, अपने विचार को मिलाकर एक नई चीज का निर्माण करते हैं, एक नए बिंब का निर्माण करते हैं, और जिसके लिए प्रयत्न और प्रयास और परिश्रम की आवश्यकता होती है। आनुषंगिक कल्पना केवल कवियों, लेखकों, रचनाकारों, राजनीतिज्ञों, दार्शनिकों इत्यादि में पाई जाती है। कॉलरिज के काव्यचिंतन की सबसे बड़ी उपलब्धि फैंसी की अवधारणा है। फैंसी भी कल्पना का एक रूप है। फैंसी को हिंदी में रम्य कल्पना, ललित कल्पना तथा बिंब निर्मात्री शक्ति के से भी अभिहित किया गया है। मतलब इस नाम से भी जाना जाता है फैंसी को हिंदी में, कल्पना, ललित कल्पना, रम्य कल्पना इत्यादि। फैंसी वस्तुतः देश और काल के बंधन से निरपेक्ष स्मृति का ही रूप है, जो योजक के रूप में कार्य करती है। मैं ऊपर बता चुका हूं। फैंसी के अंतर्गत जिन दो बिंबों का संयोजन किया जाता है, जिन दो बिंबों को मिलाया जाता है, वे प्राय अपने स्वयं के वैशिष्ट्य के साथ उपस्थित रहते हैं। फैंसी में जिन दो बिंबों को हम मिलाते हैं, उन दोनों में उनकी अपनी अलग अलग विशेषता हमको दिखाई देती है। कल्पना शक्ति और फैंसी में अंतर स्पष्ट करते हुए कॉलरिज का मानना है कि कल्पना शक्ति सुसंबद्ध और सुगठित होती है, जबकि फैंसी केवल असमान वस्तुओं या बिंबों को एकत्र कर देना है। फैंसी का काम काम क्या है? दो इमेज को मिला देना, बस दो बिंबों को मिला देना। लेकिन कल्पना क्या करती है? दो बिंबों को मिलाकर एक नया बिंब बना देती है, एक नया दृश्य बना देती है, सृजनात्मक है। तो कल्पना सृजनात्मक है, फैंसी यांत्रिक है।
अब कॉलरिज के काव्य चिंतन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्ष है काव्य भाषा विषयक चिंतन। काव्य भाषा के संबंध में इन्होंने व्यापकता से विचार किया है। कॉलरिज का मानना है कि किसी भी व्यक्ति की भाषा दूसरे व्यक्ति से उसके अपने ज्ञान, मेधा और संवेदना की गहराई के कारण अलग होती है, कि वह कितना ज्ञानी है, कितना मेधावी है और उसमें कितनी संवेदना है। इसके साथ ही काव्य भाषा व्यक्ति के निजी व्यक्तित्व को भी अपने अंदर समाहित किए होती है। उस व्यक्ति का व्यक्तित्व, स्वयं का व्यक्तित्व कैसा है, वही उसकी भाषा को, उसकी काव्य भाषा को निर्धारित करती है। कॉलरिज के काव्य भाषा चिंतन का महत्वपूर्ण पक्ष है सार्वजनिक भाषा की संकल्पना। सार्वजनिक भाषा मतलब एक ऐसी भाषा जो सहज और सरल रूप से सभी को बोधगम्य हो, सभी उसे समझ सकें। कॉलरिज ने काव्य मतलब पोएसी और कविता मतलब पोएट्री में भी अंतर किया है। कॉलरिज की मान्यता है कि काव्य शब्द का अर्थ अत्यंत व्यापक है और यह अपने अंतर्गत दर्शन, कला, चित्र आदि बहुत कुछ समेटे हुए है, जबकि कविता विशिष्ट प्रकार की छंदोबद्ध रचना होती है जिसका उद्देश्य आनंद प्रदान करना होता है। तो इस प्रकार हम समझ गए क्या अंतर है। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही इस लेक्चर का नोट्स के पी डी एफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक जरूरी बात, इसके बाद जो मेरा अगला वीडियो होगा वह असिस्टेंट प्रोफेसर पद के लिए के इंटरव्यू के लिए आप तैयारी कैसा करें वह होगा। और उसके बाद होगा वर्ड्सवर्थ का जो काव्य चिंतन है उस पर मैं चर्चा करूंगा। इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में टिप्पणी लिखकर जरूर बताएं कि मेरा यह आज का प्रयास आपको कैसा लगा। धन्यवाद।